आज Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
हेलो फ्रेंड्स, हमें क्वेश्चन दिया हुआ है, रोले के सांध्य के प्रयोगसे वक्र y equal to x square comma x belongs to minus two comma two पर वह बिंदु ज्ञात करें जहां पर स्पर्श रेखा x अक्ष के समांतर हो। तो सबसे पहले हमें रोले का सांध्य समझना होगा। रोले के सांध्य के अनुसार अगर हमें कोई वक्र y equal to f x दिया हुआ हो एवं कोई अंतराल भी साथ में दिया हुआ होगा x belongs to a comma b, ठीक है, तो सबसे पहले इसकी तीन शर्तें होती हैं। तीन शर्तों में सबसे पहले आती है कि हमारा जो फलन है ए कोमा बी में सतत होना चाहिए, ठीक है, तो सतत होना चाहिए। दूसरी शर्त ये होती है कि स्मॉल ए यानी जो ओपन इंटरवल है उसमें हमारा जो फलन है वो अवकलनीय होना चाहिए। और तीसरी शर्त ये है कि f A equal to f B होना चाहिए। ये तो हमारी तीन शर्तें हो गई। इसका रिजल्ट ये बोलता है कि इस फलन का अवकलन यानी एफ डैश किसी एक ऐसे बिंदु पर शून्य होगा जो बिंदु ए और बी के बीच में बिलोंग करेगा। तो मैंने कोई बिंदु सी ले लिया जहां पर इस फलन का अवकलन जीरो है और बिंदु सी ए और बी के बीच में होगा, ठीक है। तो हमें एफ एक्स दिया हुआ है एक्स स्क्वायर, ठीक है, और अंतराल हमें दे रखा है माइनस टू कोमा टू। अब देखो, चूंकि ये बहुपदीय फलन है तो सदैव सतत एवं सदैव अवकलनीय होगा, for x belongs to real, तो इस अंतराल में भी सतत और अवकलनीय होगा। तो पहली दो शर्तें तो पूरी हो गई। तीसरी शर्त के लिए हमें चेक करना पड़ेगा। एफ ऑफ माइनस टू का मान चार, एफ ऑफ टू का मान भी मेरा कितना होगा चार, तो तीसरी शर्त भी लागू हो गई, ठीक है। तो हमारा इसका इस पर रोल की थ्योरम लागू होती है। अब हमें क्वेश्चन में क्या कहा गया है कि हमें वो बिंदु ज्ञात करना है जहां पर स्पर्श रेखा एक्स अक्ष के समांतर हो। तो सबसे पहले ये कॉन्सेप्ट समझते हैं। देखो, ये कोई हमारा वक्र y equal to f x है, ठीक है, तो इसका हमने कोई बिंदु ले लिया जहां पर हमने इसकी स्पर्श रेखा खींच दी। अब ये स्पर्श रेखा एक्स अक्ष की धनात्मक दिशा से कोई ना कोई कोण बनाएगी थीटा, तो जो इसकी प्रवणता होती है उसको हम d y by d x से निरूपित करते हैं। ये एम होती है, एम से भी निरूपित करते हैं, और इस एंगल का टेंजेंट होती है यानी टेन थीटा होती है। अब प्रश्न में कहा गया है कि स्पर्श रेखा एक्स अक्ष के समांतर हो, यानी एक्स अक्ष के समांतर हो तो इसका मतलब क्या होगा, थीटा जीरो हो जाएगा, और टेन जीरो का मान क्या होता है, जीरो होता है, टेन जीरो डिग्री का मान जीरो होता है। तो इसका मतलब क्या हो गया कि d y by d x हमारा क्या होना चाहिए, जीरो होना चाहिए। तो देखो y इक्वल टू हमारा क्या है, एक्स स्क्वायर है, तो d y by d x क्या आएगा हमारा, d y by d x हमारा आ जाएगा two x. D y by d x में एक्स स्क्वायर बोलन टू एक्स होता है, क्योंकि हम लिख सकते हैं कि एक्स की पावर एन का d y by d x क्या होता है, एन इंटू एक्स की पावर एन माइनस वन।
ठीक है। तो एक्स स्क्वायर का टू एक्स, तो ये हमें क्या चाहिए, जीरो चाहिए, तो जीरो हो गया, तो एक्स इक्वल टू जीरो। तो देखो अब रोल का थ्योरम क्या कहता था कि जिस बिंदु पर अवकलन है, यानी एफ डैश एक्स और डी वाई बाई डी एक्स तो एक ही चीज़ है ना, क्योंकि हमने फलन वाई इक्वल टू भी तो एफ एक्स माना है। तो देखो क्या एक्स इक्वल टू जीरो इस इंटरवल में लाई कर रहा है, बिल्कुल जीरो हमारा इस इंटरवल में माइनस दो कोमा दो में है, ठीक है। तो ये हमारा वो बिंदु ज्ञात करें तो ये बीच में है, स्पर्श रेखा एक्स अक्ष के समांतर हो तो एक्स इक्वल टू जीरो पर हमारी स्पर्श रेखा एक्स अक्ष के समांतर होगी। तो अब हमें बिंदु ज्ञात करना है तो एक्स इक्वल टू जीरो रख देते हैं, वाई एट जीरो क्या हो जाएगा, जीरो का होल स्क्वायर यानी जीरो, तो हमें बिंदु क्या मिला, जीरो कोमा जीरो। तो जीरो कोमा जीरो पर हमारी स्पर्श रेखा एक्स अक्ष के समांतर होगी। Thank you.
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET, I I T, JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।